पार्टीदार से पुछताज क्यों नहीं की ये बड़ा सवाल और पूरी जाज कर ली गई पर S.P. का बयान तक नहीं लिया गया है पार्टीदार के खिलाव सबूत के बाद भी अब उसे बचाया जा रहा है तथ्यों के साथ पोल खुरी तो पार्टीदार फरार हो गया पार् सवाल भी बनता है पार्टीदार से पुछताज की बगयर आखिरकार रिपोर्ट क्यों सौब दी गई पार्टीदार की पल्टन खुल कर सामया आती दिख रही है अब और सबसे बड़े आरोपी से पुछताज चक नहीं की गई है साइटी ने जाज जिपोर्ट मीडिया में लीग क्यों कराई ये भी सवाल और इसके बाद फुलिस को भी नहीं पता है कि पार्टीदार कहा है साइटी की निस्पक्ष्टा पर अब गंबीर सवाल खड़े हो रहे है और काफी लंबार सा एक लंबा वक्त बीच चुका है लेकिन अभी तक जो आरोपी है एसपी वो अभी तक पुलिस के हाथ नहीं लगा है और देखी ना तो उसका बयान दर्ज हुआ है ना ही उसके बारे में अभी तक किसी तरीके की कोई जानकारी साइटी के पास है पुलिस के पास है और उसके बार भी आपर कई सवाल अभी तक पुलिस क्या कर रही है हत्या कांच पर पुलिस की कहानी में जोल नजर आ रहा है हत्या कांच पर पुलिस के दावो में जोल है पुलिस का दावा गोली गर्दन को पार कर गई ये कहना है गर्दन पार गोली ड्राइविंग सीट में धसी ये पुलिस ने कहा इसी के साथ घटना के बाद के वीजियो में अलगी ऐसा कुछ नहीं है तब उस समय गोली भी नहीं मिली थी और चर्चा की गोली कार के बार मारी गई है गोली मारकर इंद्रकांत को कार में बठाया गया बाद में इंद्रकांत को कार में बैठाने की चर्चा अभी तक यहाँ पर जो पाटिदार है उसके बारे में किसी तरीके की कोई जानकारी नहीं है EDG ने हालाकि देखिये Press Conference की तो इस बात को कहा था कि ये गोली खुद मारी गई है, पास्ट से मारी गई है, अभी तक पाटिदार से पुछताच नहीं हुई है, ये EDG ने खुद कहा था, पाटिदार कहा है, ये भी नहीं पता, इस बात का विजिक्र EDG ने किया है, पाटिदा की कोई लोकिश्यत तक नहीं है मडिलाल पाटिदार फोन भी उठा रहे हैं और ये भी एडिगी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके बकायदा कहा था और इस पूरे मामले में कल ही देखिये एडिगी के तरफ से प्रेस कॉन्फेंस करके जानकार उती गई है तो देखे फिलाल एक तरफ यहां पर इंदरकांदर तुर्पाट्ची की मौत को लेकर कई सारे सवाल खड़े होते दिख रहे हैं ऐसे में जब जाज S.I.T. को स्वापी गई है तो S.I.T. के जाज में यग जोल नजर आ रहा है पोलिस किस तरीके से कारवाई कर रही है इसमें जोल नजर आ रहा है और A.D.G. ने जो प्रेस कॉंफरेंस करके बाते कहीं है उसके बाद और कई सवाल खड़े हो जाते हैं कि आखिर कारी रिपोर्ट जो जाज रिपोर्ट वो लीक क्यों हो गई मेडिया में लीक क्यों कराई गई है S.I.T. यहाँ पर क्यों S.P. मडिलाल पाटिदार ते पुश्टाच नहीं कर पाई और अभी तक आखिरकार पाटिदार कहां इसके बारे में जानकारी पूलिस को क्यों नहीं लगी है क्योंकि एक लंबा वक्त बीच चुका है लगातार यहाँ पर परिवार नयाई की मांग कर रहा है और इस पूरी केस में S.I.T. भी से लिए बनाई गई थी ताकि निस्पक्ष जाज छो पाई तीन आई पियर्स ओफिसर जो थे वो इस ससाइटी में शामिल थे जो इस पूरी जाज को आगे बढ़ा रहे थे लेकिन अब जो जाज सिपोर्ट के बाद बाते सामनी आई ही निकल कर वो इसके बाद इस नए केस को एक नया मोड देती दिख रही है यहाँ पर मडर को सोसाइट बना दिया गया है हाला कि कई एहम सबूत है पास लेकिन पुलिस उसके बाद भी इस पूरे केस को सोसाइट बता रही है आरोब देखें यह लगे थे कि यहाँ पर जो मडर हुआ है व्यापारी का वो गाड़ी के बाहर हुआ था बाद में उसको अंदर बठाए गया अभी उनके द्वारा एक कोरोना से पीडित होने की रिपोर्ट उनके एड़ोकेट द्वारा बेजी गई है हमारे साथ विक्रम सिंग जी जो की पूर डीजी पी रह चुके वो जुड़ चुके है बारा समचार के साथ विक्रम जी बहुत बहुत स्वागत आपका लेकिन इस फक्त देखिए जो एक ख़बर हम दिखा रहे है इसमें SIT के जाज शक के घेरे में आकर खड़ी हो गई है क्यों SIT यहां पर एक पक्ष्ट को देखी नहीं रही है वो आरोपियों से पुष्टाच नहीं करी क्या इस संभव है बिना पुष्टाच के आप रिपोर्ट साम में ला देते हैं कोई बिजांच तब तक पूरी होती है जब तक आरोपियों से पूरी तरीके से चानबीर और उनके प्रस्तुत किये हैं समिच के सामने उनका सत्यापन न किया जाए एक तरफा जांच जांच नहीं कहीं जाती है दूसरी चीज़ जो तत ही ये हैं कि अगर आत्मात्या है तो पोस्मार्टम क्या प्रभानित करती है कि आत्मात्या स्कॉर्चिंग, सिंजिंग और जो चलता है वो पोर्शन अगर आदमी अपने आपको अगने अससे मारता है तो उसके बिल्कुल सपष्ट संकेत मिल जाते हैं कि हत्या सठा के मारा गया है कोई सूसाइड नोट लेकिन जो सूसाइड नोट ये जिसको मैं डाइंग डिक्रेशन का कफन मानता हूँ उसमें पर किया था कि तदकालीन एससवी के शोशन के मांध्यम से उपनी हत्या या अपनी मौत को संभावित मान रहा था तरहाल हत्या हो आत्मत्या हो इस तिपढ़ी बात में करूंगा लेकिन अगर इसने आत्मत्या भी की है तो पाठीदार साहब अपनी जिम्मेंटारी से हाथ नहीं दो सकते हैं वो परियाप्त साख्ष है पातिदार साहथ को सला के पीचर ले जा दे के लिए बिल्कुल विक्रम सिंजी और देखे आप भी कहरें जो वीडियो हमने भी दिखाया दर्चकों को और वीडियो में साफ पता चल रहा है कि किस तरीके से एस्पी जो परिशान करता था इस विक्रम सिंजी देखे जव्यावर उस SIT पर ही सवाल खड़े हो जाएंगे तो कैसे हम समझ ले कि जाज रिपोर्ट सही है क्योंकि तर्थ्य देखी पूरे थे कि मडर है उसके बाद ये भी सवाल उठ जाते कि आप पर सबूतों से चरचाड़ हो सकती है तो क्याम यह माने कि अगर साइटी कुछ भी कहेगी तो वह सच नहीं हो सकता है आप देखे राज्य के सामने एक चैन करने का है एतिहासी घड़ी है अगर आपने संदिक्द S.I.T. रिपोर्ट पे कारवाई नहीं की जिन मान के चलिए कि पुलिस विभाग और निया विवस्था और रसातल में जाएगी और और डकैत पुलिस विभाग में आएंगे खु सब्सक्राइब नहीं करेंगा यह लोग कलंग है वर्भी के ऊपर कलंग को अपने कल्यमत लगाई है विक्रम जी यहां पर देखे एड़ी जी बकायदा एक प्रस कॉंफेंस करते हैं और यहां पर S.I.T. के जाच के बारे में जानकारी देते वो खुद कहते है क्या एड़ी कारवाई की जाती है और शासन को प्रेशित करने के पहले प्री मेच्योर डिस्क्लोजर कहते हैं मतब समय अवदिक के पूर और अनादिकरित यह इसमें डिस्क्लोजर जिससे की आरोपियों को बौका मिल जाए एक घम किस्तिती उत्पंद कर ले लेकिन विभाग से में मेरी स्वच और तक काल होना चाहिए विक्रम सिंग चीदे कि यहां पर एडीजी कहते हैं कि हमें नहीं पता कि असपी पाटीदार कहा है फोन नहीं आए लोकेशन हमें नहीं पता है सीदे सीदे हाथ खड़े कर दिये जाते हैं पुलस अपनी जिम्हदारी से मूँ मोड लेती है क सब्सक्राइब. बताने की कोशिश जो कहा गया की मडर हुआ है उसको तो साइट बताने की कोशिश देखे ये चीजे बड़ी प्रभाडित हो जाती है कि आत्मात्या क्या है इसको कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं है कि एक कुशल वेवेचक को जादा समय लगेगा उसमाटम में क्या था कि इसी पर दिसमिश जाना चाहिए बिलकुल विक्रम सिंग जी लेकिन क्या देखे पुलिस को जूट बोलने में डर नहीं लगता है देखे घड़ना के बाद का जो वीडियो था उसमें ऐसा कुछ नहीं था कि उस समय गोली कार के अंदर मारी गई हो बलकि यह दिखाया गय जांग करता है उनकी बृत के ऊपर क्या कारण संभावित हैं और विवेशना एक वो है यह मान के चलिए मुझे साथ दिख रहा है कि यह विवेशना अब CBI को जाने वाली आज नहीं तो कल कोई ने कोई इसको हाई को जाके CBI को ट्रांसफर करा देगा अब आप भी कह रहें कि यहां पर जो जाच है सवालों के गेरे में यकीनन है और ऐसे लोगों पर एक्शन होना चाहिए CBI जब जाच करेंगी तो CBI की जाच में भी हो सकता है वक्त लग जाए अभी तो फिलाल सवाल इस जाच रिपोर्ट पर बनता है ना इस जाच रिपोर्ट पर सवाल कौन खड़ा करेगा कौन इस पर एक्शन लेगा लीजिए इतनी देर से हम आप क्या करें सवाल पे सवाल उठा रहे हैं सवाल का मैं देना हूँ इस जांच रिपोर्ट के ऊपर जो सवाल आपने उठाए उसका जवाब का समावेश सबसे पहले शुरू कीजिए कि आपने शातन को भेजने के पहले प्रस कांफरेंस ये कोई औ जब तक आपने शासन को नहीं बेजा तब तक इसके ऊपर चर्चा करना और मीडिया के सामने जाना और चित्ति पूर नहीं है दूसरी चीज जो सरकंस्टासिस मैंने च्छे पॉइंट्स आपको बताए कि यह हत्या की और इंगित करते हैं उनको पहले नकारिए पाटिदार पार्ची हत्याकांट पर बोले पूर डिजीपी बारसमाचार से देखिए वो जुड़े हुए थे बारसमाचार से बाचीत में विक्रम सिंग ने कई बाते बोली है कोई IPS किसी के हत्या नहीं कर सकता है वो खुद इस जाच पर सवाल खड़े कर रहे हैं SIT जाच पर विक्रम हुई है यह गलत सरासर और इसके लिए जवाब नहीं बनती है और जो आरूपी SP है पाटीदार उसके खिलाफ कड़ा एक्षन लेना चाहिए जो लोग इसे बचा रहे हैं उन पर भी आक्षन लेना चाहिए प्रचासन से क्यों अभी तक पूरे मामने को लेका डिसकर्स नही हुँ सुरोका कर झाहिए खिलाफ हुँ जारूआ कर बहुत पुलाभ अपर इस एक वर ल्ऱव इसंए हो उवम हो कहुचछन भी तर जो एक्रें से कष्टर tem हको फुलाज शेयं रहें ऊता हैं वई क्यों हुआरूण